And I once again welcome you all in our YouTube channel JK ExamTrip. So guys, as you all know कि हमने बायोलॉजी की क्लासेस जो है वो अपने ही YouTube channel JK ExamTrip पे बॉर्डर बटालियन के लिए स्टार्ट की हुई हैं। सो, आज का जो हमारा लेक्चर होने वाला है, ये लेक्चर बायो के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे होने वाला है और जो जो मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको इस लेक्चर में बताऊंगा उनको आपने अच्छे से याद रखना है। आपके डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। खासकर जो आपका JKP Border Battalion का रिटन एग्ज़ाम होगा उसके अंदर ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको पूछे जाएंगे और इनको जो है वो आपने अच्छे से जो है वो याद रखना है। So without wasting much of the time चलिए आज का ये लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर अभी तक वॉच नहीं किए हैं सो मैं आपको बता दूं, आप JK ExamTrip YouTube channel पे जाके प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। आप उन लेक्चर्स को ज़रूर वॉच कीजिए। ग्लैंड्स पे हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, नर्वस सिस्टम पे हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। बाकी जितने भी लेक्चर्स थे बायोलॉजी सेक्शन से वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, उनको आप जो है वो चेक कर सकते हैं। बाकी सभी सब्जेक्ट्स के जो है वो तकमील सर यहाँ पे कंप्लीट करवा रहे हैं, आप उनको भी जो है वो अच्छे से अंडरस्टैंड कीजिए। सो चलिए आज का ये लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो सबसे पहला हमारा फैक्ट है बायोलॉजी का फैक्ट, सबसे पहला है जी आपका सबसे लार्जेस्ट जो एक्सटर्नल ऑर्गन है वो कौन सा है जी? स्किन। याद रखना है आपने, लार्जेस्ट एक्सटर्नल ऑर्गन जो है वो आपका स्किन है। लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन जो है वो आपका लीवर है। याद रखना है आपने, जो आपका एक्सटर्नल ऑर्गन है लार्जेस्ट वो है स्किन और जो आपका लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन है वो है लीवर। ओके, उसके बाद सबसे हार्डेस्ट मटेरियल जो है वो ह्यूमन बॉडी में कहाँ पे होता है? तो वो होता है जी टूथ इनेमल, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है? Calcium phosphate. उससे सेकंड हार्डेस्ट जो है वो बोन होता है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है जी सबसे स्मॉलेस्ट सेल जो है वो कौन सा है? सो वो है गाइज माइकोप्लाज्मा गैलिकोसेप्टम। माइकोप्लाज्मा गैलिकोसेप्टम जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट सेल है। सबसे बिगेस्ट सेल की बात करें तो आपका ऑस्ट्रिच जो है वो सबसे बिगेस्ट सेल है। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो element most common in human body, human body के अंदर मोस्ट कॉमन एलिमेंट जो है वो कौन सा होता है? वो होता है गाइस ऑक्सीजन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका मोस्ट कॉमन मिनरल्स जो है वो ह्यूमन बॉडी में कौन सा होता है? सो वो होता है आपका कैल्शियम। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका compound most common in human body. Human body के अंदर मोस्ट कॉमन कंपाउंड जो है वो कौन सा होता है? सो वो होता है जी वाटर। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका सबसे लॉन्गेस्ट सेल जो है वो ह्यूमन बॉडी में कौन सा है? तो वो है न्यूरॉन। न्यूरॉन जो है वो आपका सबसे बड़ा सेल है ह्यूमन बॉडी में। सबसे लार्जेस्ट सेल की बात करें तो वो है आपका ह्यूमन बॉडी में ओवम। ओवम जो है वो आपका सबसे बड़ा सेल है और सबसे लंबा जो आपका सेल है वो है न्यूरॉन, ठीक है, लॉन्गेस्ट एंड लार्जेस्ट, ठीक है, आपने ये याद रखना है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो सबसे स्मॉलेस्ट सेल जो है वो ह्यूमन बॉडी में कौन सा है? तो वो है आपका ह्यूमन का मेल का स्पर्म सेल। स्पर्म सेल जो है वो आपका सबसे स्मॉलेस्ट सेल है और सबसे लार्जेस्ट जो सेल है वो है फीमेल का ओवम। ओवम जो है वो आपका सबसे लार्जेस्ट सेल है और स्पर्म जो है वो आपका स्मॉलेस्ट सेल है। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड जो है वो बॉडी में कौन सा है? सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा है? वो है लीवर। सो सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड की बात करें तो वो है आपका पीनियल ग्लैंड जो आपके ब्रेन में होता है। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका कि सब नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो है वो कितना होता है? तो वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस से। उसके बाद नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो यूनिवर्सल ब्लड रेसिपिएंट जो है वो कौन सा ग्रुप है? तो वो है आपका ए बी नेगेटिव, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट आपका यूनिवर्सल ब्लड डोनर जो है वो कौन सा है? तो वो है आपका O negative group. Blood group जो है वो आपका ओ नेगेटिव जो है वो यूनिवर्सल ब्लड डोनर है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नॉर्मल आपका ब्लड प्रेशर जो है वो कितना होता है? तो वो होता है जी 120 से लेकर 120 ट्वेंटी इंटू एटी मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी, ठीक है। सिस्टोलिक आपका 120 होता है और डायसिस्टोलिक जो है वो आपका 80 होता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका कि bones in human body baby born, जो जब आपका बेबी बॉर्न होता है उसके अंदर बोन्स जो है वो कितनी होती हैं? उसके अंदर जो है वो थ्री हंड्रेड होती हैं। और जो आपका अडल्ट होता है, अडल्ट अडल्ट के अंदर जो बोन्स होती हैं टोटल नंबर ऑफ बोन्स वो जो है टू हंड्रेड एंड सिक्स बोन्स होती हैं। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका कि total number of muscles in human body, total number of muscles जो है वो ह्यूमन बॉडी में कितनी होती हैं? तो वो होती हैं सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी नाइन, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपका है सबसे लार्जेस्ट मसल जो है वो आपकी कौन सी होती है? तो वो होती है आपकी ग्लूटिकस मैक्सिमस। ये जो है वो इसको हम ब्यूटोक ब्यूटोक मसल भी जो है वो कहते हैं। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका सबसे स्ट्रोंगेस्ट मसल जो है वो आपकी कौन सी होती है? तो वो होती है जी मैसीटर मसल। मैसीटर मसल जो है वो सबसे स्ट्रोंगेस्ट मसल होती है और ये कहाँ पे होती है? In the cheek back of the jaw. जो आपका जॉ होता है उसके बैक बैक पे होती है और ये सबसे स्ट्रोंगेस्ट मसल होती है। ओके, नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपका फैक्ट है लार्जेस्ट एंड स्ट्रोंगेस्ट बोन जो है वो ह्यूमन बॉडी में कौन सी है? लार्जेस्ट भी और स्ट्रोंगेस्ट भी। तो वो बोन है आपकी फीमर बोन जो है, जो कहाँ पे होती है? आपके थई में होती है। थई जो होता है आपका, उसमें आपकी जो है वो यहाँ पे फीमर बोन होती है। ये बोन जो है वो स्ट्रोंगेस्ट और लॉन्गेस्ट बोन होती है बॉडी में। नेक्स्ट स्मॉलेस्ट बोन आपकी बॉडी में कौन सी होती है? वो होती है जी स्टेप्स। स्टेप्स कहाँ पे होती है? एयर की बोन होती है और ये सबसे स्मॉलेस्ट बोन होती है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका कि volume of blood in body कितना होता है। सो वो होता है सिक्स लीटर सेवेंटी के जी जो है वो बॉडी में होता है, ठीक है। सो हेमोग्लोबिन किसके अंदर होता है? ब्लड के अंदर होता है, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका सबसे लार्जेस्ट आर्टरी आपकी कौन सी है? तो वो है आओटा। आओटा जो है वो आपकी सबसे लार्जेस्ट आर्टरी है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपकी लार्जेस्ट वीन जो है वो कौन सी है? वो है जी inferior vena cava. Inferior vena cava जो आपकी लार्जेस्ट वीन है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपका सबसे हाई बीपी को हम जो है वो क्या कहते हैं? High BP is also known as, उसको हम जो है वो साइलेंट किलर भी कहते हैं। हाई बीपी से साइलेंट जो है वो बंदा, बंदे की डेथ हो सकती है और उसको जो है वो हम साइलेंट किलर भी कहते हैं, ठीक है। हाई बीपी को हम जो है वो साइलेंट किलर भी कहते हैं, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो यूज़ किए जाते हैं हार्ट पेस मेकर में, उनको हम क्या, वो कौन से होते हैं? वो होते हैं जी यूरेनियम, ठीक है। ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं और जो हार्ट के पेस मेकर में यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट सुसाइडल बैग जो होता है उसको आ, हम सुसाइडल बैग्स जो है वो किसको कहते हैं? तो वो हम कहते हैं लाइसोसोम। लाइसोसोम जो सेल ऑर्गेनेलिज होती है इसको हम सुसाइडल बैग्स भी कहते हैं। नेक्स्ट अर्थवॉर्म को हम जो है वो क्या कहते हैं? तो अर्थवॉर्म को हम जो है वो फार्मर्स फ्रेंड भी कहते हैं। नेक्स्ट फैक्ट की बात, पेनिसिलिन की डिस्कवरी जो है वो किसने की थी? तो वो की थी फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट ब्लड ग्रुप किसने डिस्कवर किया था? वो किया था कार्ल लैंडस्टीनर ने। नेक्स्ट आंवला को हम जो है वो क्या कहते हैं? आंवला को हम जो है वो हर्बल इंडियन डॉक्टर भी कहते हैं।
नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो बैक्टीरिया को किसने डिस्कवर्ड किया था? एवी लिवन हुक ने डिस्कवर्ड किया था, ठीक है। सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड की बात करें तो वो कौन सा है जी? ह्यूमिंग बर्ड जो है वो आपका सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपका फैक्ट है जी डीएनए टेस्ट जो है वो डेवलप्ड बाय किसने डेवलप किया था? वो किया था डॉक्टर एलेक जेफरीज। एलेक जेफरीज ने जो है वो डीएनए टेस्ट जो है वो डेवलप किया था। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो नेक्स्ट फैक्ट है आपका फर्स्ट सक्सेसफुल हार्ट ट्रांसप्लांटेशन जो है वो किसने की थी? तो वो की थी सी एन बर्नार्ड। बर्नार्ड जो है वो सी एन बर्नार्ड ने जो है वो सबसे पहली हार्ट ट्रांसप्लांटेशन जो है वो की थी। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो आपका फैक्ट नहीं है, यही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिए। सो गाइज होप करूँगा कि आपको एक एक फैक्ट जो है वो अच्छे से अंडरस्टैंड हो गया होगा, आपने अच्छे से जो है वो इसको अंडरस्टैंड कर लिया होगा। आपने जो है वो ये इंपॉर्टेंट जो बायोलॉजी के फैक्ट्स हैं इनको याद रखना है, अपने दिमाग के अंदर बिठा लेना है, ताकि जब आपका एग्ज़ाम होगा उसके अंदर आपको यही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो है वो पूछे जाएंगे, तो आपने जो है वो अच्छे से रिस्पॉन्स कर देना है। So hope you like it, like the lecture. Thank you, thanks for watching my lecture. अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो लेक्चर को लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें, ताकि सभी स्टूडेंट्स तक ये लेक्चर पहुंच सके और वो फ्री ऑफ कॉस्ट इसका बेनिफिट जो है वो ले सकें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।